प्यार का सब्ता यानि की वैलेंटाइन विक आज से सुरू हो गया पार्टनर्स एक दूसरे को तरह तरह के तरीके अपनाते हैं खुश करने को लेकर के एक से एक सर्प्राइज लेकर के आते हैं इस वक्त हम मौजूद हैं पट्ना के बोरिंग रोड चौराहा पर और जो प्य का नाम है आपका तनीशा यहीं किया है नहीं कहां किया है विलेज में रहता है यहां आज गुलाब के खरीदारी करने हैं कि यहां तो बहुत सारा कलर है रेड यलो पेंक वाइट किस कलर के गुलाब आप लेना चाहरी है येलो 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 क्यों दी को देना है आप तो देखिए आप रोज की कलर की बात कर ली जाए तो देखिए रेड पिंक येलो वाइट सब तरह के फूल यहां कलर है गुलाब के और आज गुलाब बहुत माइने रखते हैं आज के चुकि आज रोज रहा रोज दे पर आप पार्टनर्स अपने प्रेमिका के लिए या प् गुलाब का फूल ली है कैसा मैसूस कर रही है अपने लेनी ले यह तो यह बच रही है ऐगा आज रोज यह है और और रोच चुली को लेकर तब ना यह बात है सब गर्फर्ण बड़्फर्ण वाला आते जादा लेने के लिए तो आपके पास अलग अलग तो पिंक है रेट है यलो है बहुत का गुलाब आता है सबसे महंगा सब महंगा ही यह वाला सबसे ज्यादा डिमांड कौन से गुलाब का है प्यार किया तो यह लो कलर का गुलाब ज्यादा यह ज्यादा माता में रेड़ ही बिगता है कि देखिए कि गल्स में ज्यादा देखने को मिल लड़किया बढ़ चड़ का हिस्सा ले रही है गुलाब की खरीदारी को ले कर के देखिए हम इन लड़कियों से भी बात करेंगे की अप लोग गुलाव की खड़िदारी कर रही है अज रोजडे है है किस कलर की गुलाव ले रहे हैं वाइड वाइड क्यों कि मेरा फैडरिट कोलर है लेकिन और यलो ज़्यादा तर लोग ले रहे हैं तो देखे कि आज गुलाव की खरीदारी बहुत जादे हो रही हैं प्रेट किया रखे हैं तीस रुप्या हैं हम आपको और भी लोगों से मिलवाते हैं यहां बहुत सारे फूल की विक्री है गेंदा भी है लेकिन आज की बात कर लें तो आज गुलाव के फूल की विक्री देखिए कुछ बीच बचाओ के भी सिती है यहां पे कोई चोड़ी छुपे भी ले रहे हैं कार्जियन का भी डर है लेकिन वेलेंटाइन विक मनाना है गुलाव तो लेना बनता है ऐसे में गुलाव के फूल की विक्री आप देखिए और खुमसूरत गुलाव के फूल किते प्यारे लग रहे हैं और आज वेलेंटाइन विक की सुरुवात के साथ गल्स भी जादा क्रेश देखने को मिला यह लोग वर्चड के हिस्सा ले रही है खरीत रही है हलाकि कुछ गल्स मना भी कर रहा है खुद तस्वीर लेने से लेकिन जो आज की तस्वीर आप देखिए कि किस त पटनाव संकिता सिंकी रिपोर्ट